रियो अलम्पिक में इतिहास रशने वाली बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू की जीत का जशन एक तरफ जहां पूरा देश मना रहा है वहीं मल्याली फिल्मों के निरदेशक सनल कुमार शशिधरन ने सिंदू की जीत पर आपत्ती जनक टिपनी की है अपनी फेस्बुक पोस्ट में सनल ने लिखा है कि हर कोई सिंदू की जीत की खुशी मना रहा है लेकिन इस से इतना खुश होने वाली कोई बात नहीं है क्या हो अगर मैं इनकी जीत पर थूग दूँ अपनी इस टिपनी के बाद वो विवादों से घिर गए हैं हर तरफ सनल की विवादी टिपनी की आलोचना हो रही है पोस्ट पर सफाई देते हुए सनल ने लिखा है कि मैं उन लोगों को अपनी सफाई नहीं देना चाहता जो मुझे गाली दे रहे हैं क्योंकि मैं अपने बयानों और स्टेंड पर पूरी तरह सपष्ट हूँ जो लोग मुझे फॉलो कर रहे थे वो अच्छी तरह जानते हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ और उसका मतलब क्या था मेरे लिए पागल भीड को समझा पाना बेकार है जो बिना ये समझने की कोशिश किये बगैर कि मैंने क्या कहा मुझे गाली देना और हमले करना जानते हैं मैं पागल नहीं हूँ कि मैं ऐसी महिला की बेजती करूं जो हमारे पुरुष प्रधान देश में महिलाओं के लिए लड़ी और जीती भी मैं अपनी देश भक्ती किसी के सामने साबित नहीं करना चाहता लेकिन यह खबर न पहलाएं कि मैंने पीवी सिंदू के खिलाब कुछ कहा है यह पूरी तरह आधारहिन और सब्त्य से परे है जी हैं पहले गलत बयानी फिर सफाई सनल का पोस्ट उनके मताबिक मजाक है लेकिन उन्हें इस बात का अंदाजा भी नहीं था कि उनके इस बयान का क्या अंजाम हो सकता है देखते रहे दीवी राइट